Hello everyone, welcome to Goldy's Tasteful Kitchen. ये आज हमने एक कप फुल भर के ये फूल मखाने लिए हैं। इसको हम डालेंगे पैन में, हल्का सा हम इसको गरम करेंगे और इसको ड्राई रोस्ट करेंगे। बहुत स्लो फ्लेम पर हम इसको ड्राई रोस्ट करेंगे। और पता है हम आज क्या बनाने वाले हैं? makhana chaat, जो आपको वेट लॉस के लिए भी बहुत अच्छी रहेगी। तो इनको करते हैं ड्राई रोस्ट। लगातार चलाते रहना है ताकि ये जले ना और इवनली ये क्रिस्पी हो। तो क्रिस्पी क्रंची हमें इन्हें करना है, बिल्कुल स्लो टू मीडियम फ्लेम पर इनको रोस्ट करेंगे और यमी सी चाट बनाएंगे। कभी कभी इवनिंग में स्नैक्स खाने का मन होता है और आप वेट लॉस पर हैं तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो मखाने हमारे रोस्ट हो गए हैं, इनको हम निकाल लेंगे बाउल में, ठंडा करेंगे। और इसी पैन में हम 1/4 कप मूंगफली, कच्ची मूंगफली हमने ली है, छिलके के साथ ली है। इसको भी हम ड्राई रोस्ट करेंगे क्योंकि हम वेट लॉस के लिए कर रहे हैं ना, तो इसलिए हम इसमें ऑयल बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। और इनको भी हमें मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भूनना है। और इसको लगती है 2-3 मिनट लगती हैं भुनने में। खुशबू आ जाएगी, छिलका हटना शुरू हो जाएगा और आपको पता लग जाएगा। थोड़ा सा ठंडा करके आप खा के भी देख सकते हैं कि ये क्रंची होना चाहिए। तो ये भुनने के बाद मिलते हैं आपसे। अब ये देखिए, हमने एक प्याज को बारीक काट लिया है, एक टमाटर को बारीक काट लिया है, एक हरी मिर्च को बारीक काट लिया है। पुदीने के पत्तों को लेकर मैंने ऐसे तोड़ दिया है, इनको हाथ से तोड़ा है, इसकी खुशबू बरकरार रहे। कुछ ये जो मूंगफली हमने ड्राई रोस्ट कर ली हैं, देखिए ये बहुत अच्छे से दिख रही हैं आपको, ड्राई रोस्ट हो गए हैं। मखाने भी ड्राई रोस्ट करके ठंडे कर लिए हैं। अगर आप वेट लॉस पे जा रहे हैं उसकी रेसिपी है तो आप भुजिया मत डालिए। अगर आप वैसे खा रहे हैं तो आप भुजिया यूज कर सकते हैं। ये Bikaneri Bhujia है। तो सबसे पहले हम लेंगे ये बाउल और इसमें हम ये सारी मूंगफली डाल देंगे। मखाने मूंगफली बहुत टेस्टी ये चाट बनती है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपनी फैमिली फ्रेंड्स में, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट्स जो हैं वो आप तक पहुंच सकें। ये हमने डाल दिया है और आप देख सकते हैं इसमें हम डाल रहे हैं ये कटा प्याज, टमाटर, पुदीना, ये सारा हम इसमें डाल देंगे।
ये बहुत अच्छी बनती है, इवनिंग स्नैक में आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक स्वाद के अनुसार, क्योंकि हम दूसरे मसाले डाल रहे हैं ना, तो उसमें भी नमक है, तो बहुत थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे नमक। ऊपर से डालेंगे हम नींबू का रस, आधा एक जैसा भी आप चाहें ये नींबू का रस। और ये इंग्रेडिएंट डाल रही हूँ, मैंने मेरी फ्रेंड के यहाँ खाया था और उन्होंने ये पास्ता मसाला डाला था, तो ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो काला नमक, जीरा पाउडर ये सब डाल सकते हैं, बट इससे भी आप खाकर देखिए। तो आधा पैकेट हम पहले मिलाएंगे और फिर टेस्ट करेंगे। थोड़ी सी भुजिया हम अभी डाल देंगे और थोड़ी हम बाद में डालेंगे। तो आप ये देखिए, टमाटर गीला होने के कारण ना ये सभी चीज़ें ड्राई रोस्ट हैं, बट टमाटर गीला होने के कारण ये सब इसमें मसाले अच्छे से कोट हो जाएंगे। तो इसको करते हैं मिक्स। और ये देखिए कितनी बढ़िया, देखिए मिक्स होके कितना अच्छा कलर आया है, कितनी अच्छी ये चाट बनी है। तो इसकी करते हैं प्लेटिंग। और इस समय हमने इसको टेस्ट करके देख लिया है, बहुत टेस्टी बनी है। तो आधा ही पैकेट हमने वो डाला है पास्ता मसाला का। और ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है। ऊपर से थोड़ी और हम ये सेम स्प्रिंकल करेंगे। आप चाहें तो नाइलन से भी ले सकते हैं। नमक ध्यान से डालिएगा क्योंकि हर चीज में नमक है। Thank you so much for watching my recipe.